Hello everyone, welcome to my channel Academy. This is Himanshu. आज के इस वीडियो लेक्चर में बात करने वाले हैं कुछ और फार्मा रिगार्डिंग वैकेंसीज के बारे में। और जैसे कि आप जानते हैं फार्मा रिगार्डिंग जितने भी आपकी नोटिफिकेशन अपडेट आती है, सारी वैकेंसी की अपडेट मिलती है आपको हमारे चैनल Amar Sayar Academy. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। सबसे पहले आप देख पा रहे हैं हमने पहले प्रीवियसली बात की थी सरदार वल्लभ भाई पटेल, यहाँ पे सूरत में एनआईटी में pharmacist की जो परमानेंट जॉब आई थी, सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब जिसमें ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट एलिजिबल थे, इसकी लास्ट डेट के बारे में बात करेंगे। और नेक्स्ट हम बात करेंगे गवर्नमेंट ऑफ वेस्ट बंगाल में यहाँ पे pharmacist की होम्योपैथिक की, यहाँ पे देखिए होम्योपैथिक एंड आयुष की वैकेंसी आ रखी है, इसके बारे में बात करेंगे। और लास्ट में for B pharm M pharm candidate के लिए abbott हेल्थ केयर में वैक्सीन एसोसिएट की वैकेंसी आई है, इन सारी वैकेंसी के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। तो देखिए ये तो है जो आप देख पा रहे हैं SVNIT जो है हमारी, इसकी तो मैं आपको सॉफ्ट रिमाइंडर दे रहा हूँ। जैसे कि आप जानते हैं जब आपके एप्लीकेशन फॉर्म खत्म होने वाले हैं तो उसके सात दिन या दस दिन पहले मैं एक और नोटिफिकेशन दे देता हूं आपको कि भैया इसकी एप्लीकेशन फॉर्म अभी तक चालू है, जिसने अप्लाई नहीं किया अप्लाई कर सकते हैं। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, इसकी लिंक आपको डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। व्यू नोटिफिकेशन अप्लाई ऑनलाइन आप देख पा रहे हैं, तो जैसे ही आप व्यू नोटिफिकेशन करेंगे तो ये नोटिफिकेशन आपके सामने खुला हुआ नजर आएगा। Pharmacist की एक ही अनरिजर्व की पोस्ट है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सत्ताईस साल इसकी एज लिमिट है। और देखिए इंटरेस्टेड कैंडिडेट जो अप्लाई फॉर्म भर सकते हैं। अब बात आती है सर इसकी लास्ट डेट क्या है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में हमने बात कर ली थी कि सर इसमें देखिए ये सबसे पहले यहाँ पे लास्ट डेट में बता देता हूँ आपको, दो दिसंबर जो है इसकी लास्ट डेट है। जी हाँ, क्या है, दो दिसंबर जो है इसकी लास्ट डेट है। और इसी के साथ हम बात करेंगे सर इसकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन के बारे में। तो देखिए यहाँ पे इसकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन के बारे में भी मेंशन है कि यहाँ पे देखिए एनएक्सयू फर्स्ट में इसकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन दे रखी है ना। तो जैसे आप नीचे नीचे जाइएगा तो यहाँ पे आप देख पा रही है, है ना, two year diploma first class and फिर registered pharmacist and B pharm है ना, दोनों ही कैंडिडेट एलिजिबल है ना। डी फार्म वाले जो है उनको दो साल का एक्सपीरियंस मांगा है और बी फार्म वाले जो है वो फ्रेशर कैंडिडेट एलिजिबल है। जैसे कि आप जानते हैं अभी काफ़ी सारी सेंट्रल गवर्नमेंट में आ रही है वैकेंसी, उन सब में यही एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है ना। डी फार्म दो साल वाले, डी फार्म के साथ आपका दो साल का एक्सपीरियंस है तब जाके आप यहाँ पे एलिजिबल है। अगर आप बी फार्मा स्टूडेंट है तब आप फ्रेशर है तो भी यहाँ पे आप एलिजिबल है और आप एक रजिस्टर्ड pharmacist होने चाहिए, ठीक है। तो इसकी डायरेक्टली लिंक मैं दे दूंगा, आप लोग यहाँ पे इत्मीनान से अगर भरना चाहते हैं, एक ही पोस्ट है सेंट्रल गवर्नमेंट की है तो ये भर सकते हैं। इसकी लिंक मैं डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा क्योंकि इसकी लास्ट डेट क्या है, दो दिसंबर, ठीक है। SVNIT Surat में ये वैकेंसी है, इसकी पीडीएफ ये रही। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे वेस्ट बंगाल में आप देख पा रहे हैं pharmacist की आपकी ये जो है आ, होम्योपैथिक आयुष में ये वैकेंसी है, लगभग तीन ये वैकेंसी है गवर्नमेंट की। इसके लिए देखिए यहाँ पे एसेंशियल क्वालिफिकेशन भी मेंशन है, क्या इसकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन आने वाली है इसके बारे में हम बात करेंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं होम्योपैथिक, बेसिकली होम्योपैथिक pharmacist की वैकेंसी है तीन। तो काफ़ी स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो बोलते हैं सर आयुर्वेदा होम्योपैथी में कब आ रही है, तो उनके लिए भी मैं अपडेट देता रहता हूँ जैसे ही वैकेंसी आती है। अब इसके एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपने देख ली। बेसिकली होम्योपैथिक फार्मेसी में आपका डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए, not exceed चालीस साल इसकी एज लिमिट है, पंद्रह हज़ार तो इसकी सैलरी है, और आपको क्या क्या कुछ डॉक्यूमेंटेशन भेजना है वो भी इसकी इंक्वायरी यहाँ पे लिखी हुई है। ये इसके एप्लीकेशन फॉर्म है, इसकी भी पीडीएफ की लिंक डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा मैं, जो भी वेस्ट बंगाल से है वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात कर देंगे लास्ट, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं अबाउट हेल्थ केयर में ना, काफ़ी स्टूडेंट बोलते हैं सर आ, कि गवर्नमेंट के साथ साथ प्राइवेट सेक्टर में भी अपडेट दिया करें, तो कंटिन्यूसली मैं अपडेट दे रहा हूँ। जैसे ही आपके लिए अपडेट आती है, कोई अच्छी कंपनी है, बढ़िया कंपनी है, है ना, मिनिमम एक्सपीरियंस में आपको ले रही है, तो उनकी सारी अपडेट मैं आपको देता हूँ। इंडिया बेंगलोर में ये वैकेंसी है। करियर जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, रिक्वायरमेंट क्वालिफिकेशन आप देख पा रहे हैं, थ्री प्लस एक्सपीरियंस जो है यहाँ पे मांग रहे हैं ना। B pharm, M pharm, M S C candidate जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे अप्लाई कैसे करना है, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, ये इसकी डायरेक्टली लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप इस जॉब को सेव कर सकते हैं और अप्लाई नाउ भी कर सकते हैं। जैसे ही अप्लाई नाउ करेंगे, सबसे पहले आपका रजिस्ट्रेशन, ईमेल एड्रेस वगैरह कुछ मांगेगा और उसके बाद में आप अपना रिज्यूम अटैच करके यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अगर रिवर्ट बैक आता है तो आपको ईमेल और एड्रेस पे आ जाएगा, ठीक है जी। तो देखिए यहाँ पे भी जो भी वैकेंसी आती है अबाउट जैसी कंपनी में, तो यहाँ पे फ्रेशर के लिए बहुत ही कम आती है, लिमिटेड आती है, बट आती है जब मैं अपडेट आपको देता हूँ, और एक्सपीरियंस के लिए तो आती रहती है। तो आप बने रहिए चैनल पे, आपको सारी वैकेंसी की अपडेट मैं देता रहूँगा, आप चिंता ना करें, और इन सारी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। चलिए, तो कैसा लगा इन्फॉर्मेशन जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। ऐसे informative pharmaceutic update, news update, vacancy update, video lectures के लिए कीप वॉचिंग, स्टे ट्यून्ड।